वाराणसी जनपद में 24 जनवरी 2021 में हुई निष्ठा परीक्षा के बाद दिनांक 27 जनवरी 2021 को आधारशिला मॉड्यूल और आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका पर क्विज प्रतियोगिता हुई, जिसमें कुल 15 प्रश्न पूछे गए। प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक निर्धारित किए गए थे। इस समय जितनी भी परीक्षाएँ हो रही हैं वो फेज़ टू के अंतर्गत हो रही हैं। इस क्रम में कल दिनांक छः दो दो हज़ार इक्कीस को ध्यानाकर्षण मॉड्यूल पर एक परीक्षा आयोजित की गई। परीक्षा का कुल समय 30 मिनट का था। परीक्षा वाराणसी के डायट प्राचार्य श्री उमेश कुमार शुक्ल और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी डॉक्टर राकेश सिंह जी के मार्गदर्शन व निर्देशन में संपन्न हुई। इस परीक्षा के निर्माण में सभी ब्लॉकों के खंड शिक्षा अधिकारी, सभी जिला समन्वयक गण और सदस्य राज्य संदर्भ समूह का भी विशेष योगदान रहा। आइए अब इस परीक्षा के सभी प्रश्नों पर चर्चा की जाए। ध्यानाकर्षण मॉड्यूल के अंतर्गत हुई परीक्षा का पहला प्रश्न है कि ध्यानाकर्षण मॉड्यूल मदद करेगा। इसमें पहला स्टेटमेंट है, कक्षा तीन से कक्षा आठ तक की कक्षा में पढ़ाए जाने वाले सभी विषय जैसे हिंदी, गणित, विज्ञान व अंग्रेजी के अधिगम परिणाम को बेहतर बनाने में। इसमें जो दूसरा स्टेटमेंट है वो है कक्षा एक एवं दो के बच, कमज़ोर बच्चों की मदद करने में। और यहाँ तीसरा स्टेटमेंट है कक्षा एक एवं दो के बच्चों के गणितीय व भाषीय दक्षता के विकास में। तो देखिए, हमें पता है कि जो ध्यानाकर्षण मॉड्यूल है वो कक्षा तीन से आठ तक के बच्चों के लिए बनाया गया है। तो इस हिसाब से यहाँ पर जो पहला स्टेटमेंट है वो सही होना चाहिए। तो यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो पहला ऑप्शन है कि क सत्य है, यानी कि क वाला स्टेटमेंट सत्य है, ये सही होगा। देखिए, आपको यहाँ पर एक इंडिकेशन और मिल जाएगा। आप यहाँ पर देखिए टू आउट ऑफ टू लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि ये क्वेश्चन दो नंबर का है और मैंने इसमें दो अंक प्राप्त किए हैं, यानी कि मेरा जो ऑप्शन है वो सही है। इसमें दूसरा प्रश्न है कि ध्यानाकर्षण मॉड्यूल बताता है। तो देखिए, इसमें पहला ऑप्शन है कि अधिगम आधारित शिक्षण के बारे में, दूसरा है स्वयं पर ध्यान देने के बारे में, तीसरा है सभी पर ध्यान देने के बारे में और चौथा है विशेष रूप से मेधावी छात्रों के बारे में। तो देखिए, ध्यानाकर्षण जो मॉड्यूल है वो अधिगम आधारित शिक्षण के बारे में बताता है, तो इस हिसाब से पहला ऑप्शन सही होगा। यहाँ पर तीसरा प्रश्न है कि बच्चों में अपेक्षित संप्राप्ति न होने का प्रमुख कारण है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है कि ज्ञानेंद्रियों में आंशिक विकार, दूसरा है अध्यापकों का कठोर व्यवहार और तीसरा है माता-पिता की शैक्षिक स्थिति। तो देखिए, बच्चों में अपेक्षित संप्राप्ति या अधिगम संप्राप्ति न होने के यही तीनों प्रमुख कारण हैं। तो इस हिसाब से जो चौथा ऑप्शन होगा उपरोक्त तीनों सही होगा। देखिए, यहाँ पर चौथा प्रश्न है कि लर्निंग आउटकम है और यहाँ पर चार विकल्प हैं। पहला विकल्प है पाठ योजना का आउटकम है, दूसरा है परिणाम आधारित लक्ष्य है, तीसरा है बच्चों ने जो नहीं सीखा वह है और चौथा है गतिविधियों का प्रकार। तो देखिए, लर्निंग आउटकम परिणाम आधारित लक्ष्य होता है, सीखने का प्रतिफल होता है। तो इस हिसाब से जो दूसरा ऑप्शन होगा वो सही होगा। यहाँ पर पांचवा प्रश्न है कि आरंभिक परीक्षण के प्रश्न पत्र में प्रश्न शामिल होंगे। जैसा कि आपको पता है कि ध्यानाकर्षण मॉड्यूल के अंतर्गत ध्यानाकर्षण कार्यक्रम को संचालित करना है, जिसमें ध्यानाकर्षण शिविर का आयोजन करना है, तो उसमें बच्चों के लिए आरंभिक परीक्षण प्रपत्र बनेंगे जिसमें प्रश्न शामिल होंगे।
तो यहाँ पर पूछा गया कि आरंभिक परीक्षण के प्रश्न पत्र में प्रश्न शामिल होंगे, यानी कि किस तरह के प्रश्न शामिल होंगे। तो यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है कि 20% क्या होंगे आपके ज्ञानात्मक प्रश्न, 50% होंगे बोधात्मक, 20% होंगे अनुप्रयोगात्मक और 10% होंगे तर्कात्मक। तो ये वाला ऑप्शन सही है। यहाँ पर छठा प्रश्न है कि शिक्षण अधिगम चक्र में शामिल है। तो शिक्षण अधिगम चक्र में पहले प्रस्तावना, फिर अभ्यास, फिर आकलन और फिर नियोजन आता है। तो इस हिसाब से पहला ऑप्शन सही होगा। इसमें सातवां प्रश्न है कि प्रभावी शिक्षण तकनीकी में शामिल हैं, यानी कि प्रभावी शिक्षण तकनीकी में कौन-कौन सी तकनीकियां शामिल हैं। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है कि प्रोजेक्ट कार्य और जोड़ी में कार्य, दूसरा है सीखने के लिए बातचीत और प्रश्न पूछना, तीसरा है उपरोक्त दोनों और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए प्रोजेक्ट कार्य, जोड़ी में कार्य, सीखने के लिए बातचीत, प्रश्न पूछना, ये सभी प्रभावी शिक्षण की तकनीकियां हैं। तो इस हिसाब से जो तीसरा ऑप्शन होगा कि उपरोक्त दोनों, ये सही होगा। इसमें आठवां प्रश्न है कि हिंदी शब्दकोश के अनुसार सही क्रम में होगा। तो देखिए हिंदी शब्दकोश के अनुसार यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है कि कंचन क्रिस कौन क्यारी, ये सही क्रम है, इसलिए तीसरा ऑप्शन सही होगा। यहाँ पर नौवां प्रश्न है कि बोडमास सूत्र में एस है। देखिए बोडमास मिश्र संक्रियाओं से संबंधित प्रश्नों को हल करने का एक सूत्र है, जिसमें B for bracket, O for of, D for divide, M for multiply, A for addition and S for subtraction होता है। तो यहाँ पर एस का मतलब पूछा गया है, तो यहाँ पर एस फॉर सब्ट्रैक्शन यानी कि घटाना होता है, तो इस हिसाब से तीसरा ऑप्शन सही होगा। यहाँ पर दसवां प्रश्न देखिए, इसमें तीन स्टेटमेंट हैं। पहला स्टेटमेंट है कि बच्चों को प्रश्न करने का अवसर देना चाहिए, दूसरा है बच्चों को प्रश्नों का उत्तर देने का अवसर देना चाहिए और तीसरा है बच्चों को प्रश्न निर्माण का अवसर देना चाहिए। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं। इस हिसाब से जो तीसरा ऑप्शन है कि क, ख और ग तीनों सही हैं, तो ये सही होगा। इसमें ग्यारहवां प्रश्न है कि प्रोजेक्ट कार्य के लाभ हैं। तो इसमें पहला स्टेटमेंट है बच्चे स्वयं खोज करके सीख सकेंगे और दूसरा स्टेटमेंट है बच्चे अपने प्रतिदिन की समस्याओं के प्रति जागरूक होंगे। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। तो इस हिसाब से जो तीसरा ऑप्शन होगा कि क और ख दोनों सत्य हैं, सही होगा। इसमें बारहवां प्रश्न कि जौ, तौ, पू है। तो देखिए ये तीनों ही अक्षर हैं, इसलिए जो दूसरा ऑप्शन होगा वो सही होगा। इसमें तेरहवां प्रश्न कि यदि बच्चे अशुद्ध उच्चारण कर रहे हैं तो शिक्षक क्या करेंगे। तो इसमें पहला ऑप्शन है कि स्वयं शुद्ध उच्चारण करके बताएंगे, दूसरा है हमेशा त्रुटियों को बताते रहेंगे, तीसरा है बच्चे धीरे-धीरे स्वयं सीख जाते हैं और चौथा है लिखकर अभ्यास कराएं। तो देखिए जो सबसे अप्रोप्रिएट और सही ऑप्शन है वो पहला वाला है, स्वयं शुद्ध उच्चारण करके बताएंगे। इसमें चौदहवां प्रश्न है कि शिक्षण योजना बनाकर कक्षा शिक्षण करने से क्या होगा, क्या लाभ होगा। तो इसमें पहला ऑप्शन है कि व्यवस्थित शिक्षण हो पाता है, दूसरा है स्वतंत्रता खत्म हो जाती है, तीसरा है अधिगम प्रभावी नहीं हो पाता और चौथा है नवाचार की संभावना नहीं होती है। तो देखिए सबसे सही जो आंसर है वो पहला वाला है कि व्यवस्थित शिक्षण हो पाता है।
इसमें पंद्रहवां और अंतिम प्रश्न की अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है। तो देखिए इसमें ऑप्शन है कि 180 डिग्री देशांतर को कहते हैं, दूसरा 90 डिग्री अक्षांश को कहते हैं, तीसरा है 90 डिग्री देशांतर को कहते हैं और चौथा है 180 डिग्री अक्षांश को कहते हैं। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय जो तिथि रेखा होती है वो देशांतर रेखा होती है और उसमें भी जो प्रमुख है वो है 180 डिग्री देशांतर को कहते हैं। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन होगा वो सही होगा। तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से ध्यानाकर्षण मॉड्यूल पर आधारित जो परीक्षा वाराणसी जनपद में हुई उसके जो प्रश्न आपके साथ में साझा किए गए और उनके जो संभावित उत्तर हो सकते थे जो आपके साथ में साझा किए गए वो आपको अच्छे लगे होंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगामी होने वाली सभी परीक्षाओं के प्रश्न आपके साथ में साझा किए जा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।